हेलो फ्रेंज, स्वाक्त आपका यूटीब चैनल ग्यानवी 71 में आज मारा 1000 कॉस्टिन्स की जीके सीरीज की क्लास नंबर रहेगी 14 पहले वाली 13 क्लासिस आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो कॉस्टिन नंबर रहेगा 61 बोलो एप किसके द्वारा लॉंच किया गया है क्रक ट अंस को J रहेगा हो रहेगा वे खूंकर कराक चैनल समोत लिए भी है क्राक ट तो आप देख रहेह वे यह से लाक्त किसी ना किसी के टीयार की पेपर में ही कोशिट बफन जाएगा तो आपने जो है अभी जो आपके November मंत में TAD हैं उसके लिए ये कोशिन अवश्य त्यार कर लेना है और जो है मेन मेन मैंने आपको पिछले वाली वीडियो में बता दिया है एक वीडियो में मैंने इससे पीछे बताया हुआ है कि कौन-कौन से जो है वो दिवस हैं जो कि आपके लिए महत्यपुन रहेंगे अगर आपको पूरे चाहिए होंगे तो आपने जो है हमें बता देना है कमेंट करके तो मैं ऐसे ही कहीं बीच मैं उनको डिसकस कर दूँगी पूरे के पूरे या फिर उन पे मैं अलग वीडियो ही बना दूँगी पर हम पताएंगे तब ही अगर आप पताऊगे हमें कमेंट करके कि हमें जो है इस पर वीडियो चाहिए नहीं तो main main जो है मैंने पहले भी बोल दिया कि पीछे जो है एक पीडियो डाली हुई है उसमें main main मैंने बताए हुई है तो आपने जो है वो वाले तो कर ही लेने हैं नेक्स्ट कॉश्चिन और्स्ट्रेलिय की राजधानी है correct answer जो रहेगा वो रहेगा भी camera तो आप देख रहे होंगे कि ये राजधानी वाले कॉश्चिन भी बनते हैं तो आपने जो है ये topic भी अपना जो है वो त्यार कर लेना है क्योंकि हो सकता है किसी के tat में ये कॉश्चिन बन जाएं तो अगर आपको आता होगा तो आप जो है इसे आसानी से कर सकते हो तो आपने जो है ये अपने आने वाले chat के लिए ये दो रोपिक जो है एक मैंने पीछे बता दिया आपको और एक ये रहेगा जो दोनों ही त्यार कर लेने है कॉश्चिन नमबर 65 सौर संचाई योजना के लिए वित्वर्स 2019-2020 में कितने बज्ट का प्राधान किया गया है इसके लिए जो करक्ट अंसर रहेगा हो रहेगा D 30 क्रोड ये उस टाइम जो है वो करंट का कॉश्चिन था 66 दूल से मक्खा निकालने की वीधी कौन सी है क्राक्ट अंसर रहेगा वो रहेगा D अबकेंदरन तो यह कोश्चिन जो है वो ऐसे भी 67 नमबार क्या है नमबार एक बेंक है क्राक्ट अंसर बहेगा वो रहेगा C तो आपने जो है क्या करना है ये नबाड की फुल फॉर्म क्या होती है वो कमेंट करके बताना है 68 त्रिगर्थ तो भागों में बंटा हुआ था एक नगरकोर तथा दूसरा रख्ट अंसोज रहेगा वो रहेगा सी जाल अंदर 69 समिधान के अनुशेत की अनुरूपता से राष्टपती को पद से निश्काशित किया जासत पह है रख्ट अंसोज रहेगा वो रहेगा सी 61 next question रमनिय गां मिलाना का सर्मान्य शाश्र कौन है इसके रहेगा वो रहेगा जाम लू question number 71 मिंजर मेला चमबा में बनाये जाने वाला महतेपुन मेला है मिंजर किसके लिए निरूपित किया किया है क्राक्ट अंसोज रहेगा वो रहेगा डी मक्की के फूल के लिए तो मिंजर मेले के बारे में थोड़ा से मैं आपको और भी बता देती हूँ ये तो यहाँ पर लिखा ही हुआ है कि चम्बा में जो है ये मिजर मेला मनाया जाता है कई बार पूछे जाता है ये मेला जो है वो किसके दारा जो है वो अरम करवाया गया था तो ये जो है वो साहिल बर्मन ने शुरू किया था इस मेलने में जो है के बार question ये भी आता है कि किसकी पुजा की जाती है तो इस मेलने में वरुन देव की पुजा की जाती है और ये मेलना जो है वो अगस्त महा में मनाया जाता है अब जो है question number 72 अटरल न्यू इंडिया चैलेंज कारेकरम लागू किया गया था इसके लिए जो सही अंसर हैगा वो रहेगा C 26 April 2018 next question रहेगा 73 किस वर्ष इसामसी को शूल पर चिड़ाया गया था correct answer जो रहेगा वो रहेगा A 33 AD में question number 74 हिमाचल प्रदेश में मृकुला देवी का मंदिर कहां पर है तो ये है उद्यपूर में ये question भी जो है वो मैंने दो तीन पेपरों में देख लिया ये जरूरी नहीं कि टैट के पेपर में और भी बहुत से एक्जाम होते हैं ऐसे तो उनमें भी ये कोशिन आया हुआ था तो ये है उद्यपूर में तो ये जो उद्यपूर है ये लहोज पीती में स्थित है कोशिन ऐसा भी पुछे दा सकता है कि माचल प्रदेश में मृकुला देवी मंदिर कहां है तो वहाँ पर उप्शन में ऐसे उद्यपूर, गाज़ा, केलांग, स्पीती ऐसा कुछ नहीं लुक का होगा तीदा लिखा होगा लाहौल, स्पीती तो आपने ये भी याद रखना है कि ये जो उद्यपूर है ये लाहौल, स्पीती में है और इस मंद्री को जो है आजे वर्मन ने बनवाया था कोशी नमबर 75 दिवारसल में किस बहुत बिख्शु का जन्म हुआ था क्रेक्ट अंसर जो रहेगा हो रहेगा सी पदम संभव यहां से पहले भी दिवारसल वाला एक कोशी नाया हुआ था तो वहां पर मैं आपको बदा दिये है जिसको वो याद होगा वो जो है इसे असानी से कर लेगा यह फेसे बता देती हूँ कि यह जो रिवारसल जील है आपको पता है कि रिवारसल एक जील है और यह मन्डी में स्थिथ है यह जील टैरते हुए टापूं के लिए प्रसीद है बहुत दर्म के लोगों में यहाँ जील पदमाकन के नाम से प्रसीद है वर इसी रोमस ने यहाँ शिव की अराधना करी थी बहुत बिक्चू पदम संबभी इसी स्थान से जुरे थे तो यहाँ रिवारसल जील वाले कॉस्चिन में यह मैंने आपको बताया हुआ था तो जिसको यह पता होगा वहाँ पे सुना होगा वह जो इस कॉस्चिन को असानी से कर सकता था और वर 1685 में गुरु गोविन सी जी यहाँ पे आये थे इसलिए यह अस्थान बहुदों, हिंदुओं और वहों सिखों के लिए पूजनिया है तो एक बार जो है मैंने फिस से आपको बता दिया तो आपने याद रखना है जिसने वहाँ पे पढ़ा होगा उसको पता होगा कि रिवासल में किस बहुत बिख्शु का जनम हुआ था तो वह हुआ था पदम संभव का अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अब शाद भी सेयर करें और चैनल को जो है वो सब्स्राइब करना ना भूने आप हमारे चैनल पे और भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथेमेटिक्स की वीडियो जो है वो देख सकते हैं मैस की वीडियो हेलफ़ूर रहेंगे H.P.T. non-medical के लिए था H.P.T. J.B.T. के लिए chemistry की classes जो है वो helpful रहेंगी both medical and non-medical के लिए और जो है इस series को आपने ज़रूर कर लेना है क्योंकि आपको पता है कि इस series में इतने ज़्यादा question आएंगे 1000 question बहुत ज़्यादा होते हैं 1000 question के बीच में आपको extra information भी दी जाती है जैसे आपको पता है मैंने रिवासल वाला question जो है कि बहुत बिक्सू वाला question जो है तो आपने जो पहले वीडियो सुनी होगी उसने वो रिवासल जील के बारे में सुना होगा वो जो है इस question को असाने से कर सकता था आपके जो है एक वीडियो आपका जो है वो अच्छे से फिर हर चीज क्लियर हो जाती है एक्स्रा information जो है आपको वहां से मिल जाती है तो आपने जो है यह series भी अपनी पूरी कर लेनी है धन्यवाद